तो hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching NewIndianera। तो आज के इस प्यारे से वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं, आई I mean mean, देखने नहीं वाले हैं, हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर 12 biotechnology. ठीक है, तो ये बायोलॉजी का चैप्टर नंबर 12 है। कितना अच्छी बात है ना, क्लास ट्वेल्थ का, ट्वेल्थ बायोलॉजी का ट्वेल्थ चैप्टर biotechnology. बहुत अच्छा, जिन्होंने भी इस चैप्टर को इस पोजीशन पे डाला है वो बहुत ही होशियार लोग थे और बहुत ही अच्छा किया उन्होंने। फाइनली आज हम लोग लेक्चर नंबर 1 biotechnology के बारे में हम समझने वाले हैं। ये ए, अगर मैं इसकी बात करूं ये चैप्टर की, तो ये इतना प्यारा चैप्टर है कि आपको ना, जब आप इस चैप्टर को पढ़ोगे ना बच्चों, तो आपको ऐसा रियलाइज होगा, आपको एक तो रियलाइज ही नहीं होगा। <laughs> क्यों? क्योंकि आप ना मानने को तैयार नहीं रहोगे कि ऐसा भी रियल में हो सकता है। सच्ची कह रहा हूं मैं, सच कह रहा हूं यार, कि आप लोग ना एक्सेप्ट करने के लिए रेडी ही नहीं रहोगे कि ऐसा भी हो सकता है। अरे बाप रे, ऐसा भी हम कर सकते हैं, वाओ, आप अमेजिंग फील करोगे। आपको ऐसा एहसास होगा इस चैप्टर को पढ़ने के बाद कि आप रियलाइज ही नहीं कर पाओगे कि यार ऐसा भी सच्ची सच्ची हो सकता है क्या यार। ये चैप्टर इतनी बड़ी चीज है और इसीलिए कुछ बच्चों को ये चैप्टर समझता ही नहीं है, क्योंकि उनको लगता है कि जो वो सोचते हैं वो इम्पॉसिबल है और इस चैप्टर में वही टेक्निक बताई गई है जो पॉसिबल हो सकती है। तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो ये चैप्टर में कुछ आप यूनिक सीखने वाले हो, इतना यूनिक, इतना यूनिक कि यू विल नॉट बिलीव, बहुत ज्यादा यूनिक सीखने वाले हो। सच्ची कह रहा हूं मैं, आपको बिलीव नहीं होगा, आप बहुत यूनिक इस चैप्टर के अंदर सीखने वाले हो, बहुत ज्यादा यूनिक। ठीक है, तो चलो यार, मैं अब आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताने जा रहा हूं और तब तक आप सभी लोग अपने सारे दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर दो, चाहे वो टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम हो। यार आप सब बच्चे इंस्टाग्राम वगैरह में टैग कर दिया करो, बढ़िया है ना, मतलब स्टोरी वगैरह मैं डालता हूं तो आप सब लोग टैग कर दिया करो और स्टोरीज अपनी भी रख दिया करो, तो मतलब सभी बच्चों को पता चलेगा। और हमने चैप्टर नंबर 11 जस्ट कंप्लीट किया और आज हमारा चैप्टर नंबर 12 है। और स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि आज मैं most important question and diagram बताने वाला हूं बायोलॉजी चैप्टर नंबर 3 का ऑन अनअकैडमी फ्री में। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सब लोग उसको ज्वाइन कर लेना, क्लिक करके सब लोग इनरोल कर लेना। ठीक है, अगर फ्री में है, फ्री में कोई पैसा नहीं भरना रहेगा, और कोड मांगेगा तो N I E capital letter use कर लेना। Most important question and diagram बताऊंगा चैप्टर नंबर 3 बायो का, चैप्टर 1 और 2 का हो चुका है। ठीक है, चलो अब स्टार्ट करें लेक्चर को। तो यार स्टार्ट करने से पहले ना मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताना चाहता हूं।
मतलब आपको मैं रियलाइज करवाना चाहता हूं कि आखिर इस चैप्टर की औकात कितनी है, ये चैप्टर की ताकत कितनी है। मेरे आज के पढ़ाने का एकदम अंदाज अलग होगा, आप कुछ ऐसा सीखोगे जैसा आपने शायद कहीं नहीं सीखा होगा और अच्छा लगेगा आपको पढ़ के। आपको मतलब इस वीडियो में आए हो ना तो कुछ ना कुछ लेके जरूर जाओगे, सीरियसली, ठीक है। सो चलो यार, बाकी सबकी पढ़ाई कैसे चल रही है? प्रणव बोरदे तो बार बार कमेंट कर रहा है कि जय विश्व हिंदू परिषद, क्या मिला बोल के। अच्छी चीज है यार, मैं भी अपने चीजों को फॉलो करता हूं, बट ठीक है, बार बार स्पैम करके क्या मिलता है। Sir one short series physics के डेरिवेशन करेंगे। अरे हाँ भाई, देखो बच्चों, अभी ना क्लास ट्वेल्थ बोर्ड की पढ़ाई का टाइम है, अभी कहीं भी टाइम वेस्ट मत करते जाओ, ये टाइम तुम्हारे लिए बहुत प्रीसियस है। दो महीने बचे हैं, ढाई तीन महीना, हाँ ढाई तीन महीना बचा है। अगर तुम इस वक्त भी बोर्ड की पढ़ाई नहीं करते हो ना, सीरियसली आप सब बहुत पीछे हो जाओगे, बहुत ज्यादा पीछे हो जाओगे। और इस वक्त ना सिर्फ और सिर्फ बोर्ड में फोकस करो, वरना ऐसा होगा कि बोर्ड एग्जाम भी क्लियर नहीं होगी, बाकी की एग्जाम भी क्लियर नहीं हो पाएगी, तुम कहीं की नहीं रह जाओगे। थोड़ी सी बातों को ध्यान देना। और वन शॉट लेक्चर मैं खुद दिसंबर से देने वाला हूं, जो सही टाइम है वन शॉट का, मैराथन लेक्चर्स का, तो वो सब आपको मिलेगा, टेंशन मत लो, ठीक है। चलो अभी मैं फील बेटर फील कर रहा हूं, टेंशन मत लो, मैं सब कुछ एकदम टकाटक हूं। अब शुरुआत करें। Are you ready? How is the जोश? यस प्रदीप, इकरा, कैसे हो Saurabh, how are you Riya, Nishant, Sagar, कैसे हो Patil Amol, strategy, how are you Dhaval, Pranjal, Pranjali, Sagar, कैसे हो राजवर्धन, क्रिश, विजय, एवरीवन, कैसे हो सब लोग? यस खुशी ठाकुर, अम क्या नाम है इसका, अंबिका, ओके, प्राजक्ता, स्वाति, अंकुश, कैसे हो सब लोग? यस अर्पिता, श्याम, रामेश्वर, यश हिबाले, कैसे हो सबके सब? फटाफट जल्दी से लेक्चर में आ जाओ और अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो, और इस लेक्चर को लाइक जरूर कर दिया करो यार। तुम लोग लेक्चर के बाद ना तो कमेंट कर दो, अच्छा लगता है तो अच्छा कमेंट कर दिया करो, बुरा लगता है तो बुरा कमेंट कर दिया करो, कमेंट करना जरूरी है। और 300 350 बच्चे देख रहे हैं, still they are not liking, पसंद नहीं है क्या? ठीक है। <laughs> हाउ इज द जोश? हाय सर। ठीक है, चलो यार स्टार्ट करते हैं आप आज के इस प्यारे से लेक्चर को। तब तक आप लोग लाइक वगैरह कर दो। अब देखो यार, मैं इस चैप्टर की कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको बताने वाला हूं, आपको मैं रियलाइज करवाने वाला हूं कि हाँ भाई ऐसा भी हो सकता है। सोचो, देखो बच्चों एक बात बताओ, चलो कि हम सब कौन हैं, हम सब एग्जैक्टली कौन हैं? चलो हम सब एग्जैक्टली इस दुनिया के अंदर ह्यूमन बीइंग कहे जाते हैं। हम सबका जो नाम है, हम सब इंसान हैं, ह्यूमन बीइंग्स हैं। थोड़ा माइक को दूर कर देता हूं, ओके अब क्लियर आवाज आएगी। तो हम सब कौन है? इंसान हैं। अच्छा, एकदम सिंपल और इतना अच्छे से आपको एक चीज समझाने वाला हूं जो कि मैं बार बार पूरी बायोलॉजी के हर स्टार्टिंग में ये चीज समझाता ही समझाता हूं। तो ये मान लो इंसान है, तो इस इंसान की जो पूरी की पूरी बॉडी है वो किससे बनी होती है? छोटे छोटे टिश्यूज से। मतलब जो टिश्यू है वो सेल से बनते हैं, तो वो आगे बताता हूं। जो टिश्यूज से बनी होती है, ये जो टिश्यू है ये किससे बने हैं? सेल से। फिर ऐसे टिश्यू से ऑर्गन एंड ऑल बहुत सारी चीजें होती हैं। तो सेल की फिलहाल हम बात करेंगे, मतलब हमारे बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट जो यूनिट है वो सेल है।
आप सब बच्चों को पता है। अगर मैं सेल की एक सच्चाई बात बताऊं तो आप सबको मालूम ही होगा कि सेल कुछ ऐसे दिखाई देता है और इसके अंदर की एक न्यूक्लियस होती है और इसके अंदर कुछ तो जेनेटिक मटेरियल टाइप की चीजें भरी होती हैं, ठीक है। जो ये जेनेटिक मटेरियल टाइप की चीज है, थोड़ा सा इसके बारे में एक चीज बताऊंगा और इसी के साथ हमें खेलना है और कैसे खेलना है मैं आज आपको वो सिखाने वाला हूं। तो जेनेटिक मटेरियल जो है इसमें एग्जैक्टली कौन सी चीज होती है? क्रोमोसोम्स होते हैं, दुनिया जानती है, बचपन में हमने पढ़ रखा था ये चीज, बट मुझे बार बार बतानी पड़ती है, बेचारे बोर्ड के बच्चे उनको कैसे समझेगा नहीं तो। तो क्रोमोसोम्स होते हैं, ध्यान देना अच्छे से। अब इस क्रोमोसोम्स के अंदर एग्जैक्टली एक न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट है। कौन है एग्जैक्टली न्यूक्लिक एसिड? उस न्यूक्लिक एसिड का नाम है डीएनए। आप सबको पता है डीएनए? चलो पता है तो अच्छी बात है। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि डीएनए क्या है। डीएनए एक, मैं यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट लाइन लिखने जा रहा हूं। जो डीएनए होता है ये एक सुपर मॉलिक्यूल है, पहली बात। दूसरी बात, stores each and every information about body, इतना तो आपको पता ही होगा। दूसरी बात, इसका स्ट्रक्चर डबल हेलिकल होता है, मतलब डबल स्ट्रैंडेड है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो डीएनए का स्ट्रक्चर है, जो डीएनए का स्ट्रक्चर है, ये पूरा डीएनए का स्ट्रक्चर है, ये ऐसा कुछ डीएनए का स्ट्रक्चर होता है। इस डीएनए के स्ट्रक्चर में सब बच्चे ध्यान से सीखते जाओ, नोट्स में अपने लिखते जाना, क्योंकि अभी हम चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। आप अभी तो मैं biotechnology चैप्टर में घुसा भी नहीं हूं, अभी तो मैं आठवीं नौवीं की बातें बता रहा हूं, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर ये जो छोटा सा पार्ट होता है, ये सब दुनिया जानती है कि ये जीन है। अच्छा, डीएनए और जीन में क्या फर्क है? डीएनए हमारे बॉडी में एकदम पूरा जीता जागता जेनेटिक मटेरियल है, समझ लो, एक सुपर मॉलिक्यूल है, और उसी सुपर मॉलिक्यूल का एक छोटा सा सेगमेंट जो होता है वो जीन है। तो एग्जैक्टली जो जीन है वो क्या करता है, अगर हम इसके बारे में बात करें तो ये हमारे अंदर के जो कैरेक्टर होते हैं ना, ध्यान देना एक एक शब्द जरूरी है। मैं यहां पे इंफॉर्मेशन वर्ड भी यूज कर सकता था, बट नहीं, मैं कैरेक्टर वर्ड यूज कर रहा हूं। कैरेक्टर को ट्रांसफर करने में यह मदद करता है, ट्रांसफर करने में। आप बोलोगे भैया कहां ट्रांसफर करने में, इसका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस है क्या? <laughs> एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस करता है क्या ये जीन? भाई ये कैरेक्टर्स को ट्रांसफर करने में हेल्प करता है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, मम्मी पापा से उनके बच्चों में। यही जीन जो है ये इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करता है। हमने चैप्टर फोर में प्रोटीन सिंथेसिस भी पढ़ा था थोड़ा सा, तो उसके अंदर हमने ये देखा था कि ये जीन ही तो है जो प्रोटीन सिंथेसिस करवाता है। तो ये सारी चीजें हमने डिटेल में समझी थी कि नहीं समझी थी? बहुत अच्छे से हमने इन चीजों को समझी थी। अब एक बात बताओ, चलो हम सीखते हैं एक नई इंपॉर्टेंट चीज।
हम सबको पता है कि जो हमारे पेरेंट्स होते हैं, पेरेंट्स है, जैसे कि मान लो ये पापा हैं और पापा मम्मी, अच्छा मम्मी को बुला देते हैं वरना बोलोगे भैया सिर्फ पापा से कैसे आ गया नहीं। <laughs> तो पापा मम्मी बराबर। <laughs> तो यहां पर क्या होगा, आधा आधा बना देते हैं, थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं, नहीं तो भाई बोलेगी मम्मी के कुछ आया ही नहीं, पापा ही पापा का आ गया। तो ये हमारा क्या है, ये प्रोजेनी है, ये हमने चैप्टर थ्री में पढ़ा था। अच्छा एग्जैक्टली यहां पे होता क्या है, तो जो हमारे जीन होते हैं, जो हमारा ये जीन है, smallest part of the DNA, जो ये हमारा जीन है, ये छोटा सा एक सेगमेंट होता है डीएनए का, इसे हम जीन कहते हैं। इसी के मदद से यहां पर क्या हुआ है, कैरेक्टर ट्रांसफर हुए हैं। इसी के वजह से क्या हुआ है, जो कैरेक्टर्स थे वो क्या हुए हैं, ट्रांसफर हुए हैं। जरा ध्यान देना, आप मुझे बताओ ये जो कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर मतलब यहां पे किसकी बात चल रही है, what is the meaning of character here, यहां पे कैरेक्टर एग्जैक्टली क्या है, चलो आज बताता हूं मैं। तो जो ये कैरेक्टर्स है ना, ये कैरेक्टर्स कुछ और नहीं, जैसे कि बॉडी की हाइट, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जेनेटिक कैरेक्टर है उनकी बात कर रहा हूं, जीन की वजह से जो ट्रांसफर होते हैं, हेयर कलर, फिर उसके बाद आईज कलर, तो ये ऐसे बहुत सारे एटसेट्रा, ऐसे बहुत सारे जो कैरेक्टर हैं वो पेरेंट्स से चिल्ड्रन में ट्रांसफर हो गए। बस यहां तक हर बच्चे ने पढ़ा था, हर बच्चे ने यहां तक पढ़ा था। सब बच्चों को समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? हर बच्चे ने यहां तक पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? सबको दुनिया में इतना पता है कि नहीं पता है? आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में सबने यहां तक पढ़ा है। मैंने आपको यहां तक की चीजें बता दी जितना आपने पढ़ा है। पढ़ा है ना अच्छे से? जल्दी बताओ, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? इसके बाद गेम शुरू होगा, मेन गेम तो इसी के बाद शुरू होगा। जल्दी बताओ, यहां तक सब बच्चों ने पढ़ा है? बहुत बढ़िया। इसी को हम हेरिडिटी कहते थे, है ना? लिख भी देता हूं वरना बच्चे कहेंगे क्या है। तो इसी चीज को हम क्या कहते थे, हेरिडिटी। और study of heredity, what is heredity, लोगों पर लिख देता हूं। Heredity, study of heredity is nothing but inheritance. ये सारी चीजें आपको पता है। चलो वापस से एक बार बता देता हूं। देखो, हमारे पेरेंट्स से हमारे कैरेक्टर जो होते हैं वो प्रोजेनी में ट्रांसफर होते हैं, मतलब कि चिल्ड्रन में आ जाते हैं, जिससे कि जो हमारा चिल्ड्रन होता है वो उनके मम्मी पापा जैसे थोड़ा मोड़ा सेम दिखता है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? इसी ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टर को हम कहते हैं हेरिडिटी। लेकिन ये ट्रांसफर कैसे होता है, इसकी स्टडी को हम कहते हैं इनहेरिटेंस। ये हमने बचपन में पढ़ रखा था, यहां तक की बातें। अब यहीं से मेन गेम शुरू होगा, द वर्ड biotechnology. यहां से एक शब्द शुरू होगा जिसका नाम है biotechnology. यहां से इस शब्द की शुरुआत होगी। चलो हम बात करते हैं इस वर्ड के बारे में, आखिर यह क्या चीज है। ध्यान देना अच्छे से। सबसे पहली बात तो यह ब्रांच ऑफ biology है। ब्रांच ऑफ biology मतलब आप biotechnology के बारे में जितना ज्यादा पढ़ लो उतना कम है। अब मैं आपको वो चीज समझाऊंगा जो आपको एकदम दिमाग में क्लिक कर देगी चीजों को। चलो अब हम एक बात करते हैं। ये जो बच्चा पैदा हुआ प्रोजनी, ये मान लो काला पैदा हुआ, ये सोचता था कि काश मैं गोरा हो जाऊं, ये सोचता है कि काश मेरे जैसे एक और इंसान मेरे ही घर में पैदा हो जाए। नहीं क्या हर इंसान की अपनी इच्छा होती है कि वो अपने हिसाब से पैदा हो, अपने हिसाब से उसकी दुनिया बने। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं मैं क्या बता रहा हूं? ध्यान देना जरा अच्छे से प्लीज, थोड़ी सी बातों को दिमाग में बिठाते चलो। तो हर इंसान चाहता है कि वो, मतलब हर इंसान की कुछ भी आ, आ, मतलब आड़ी टेढ़ी कुछ भी उसकी डिजायर हो सकती है यार। वो सोचता है कि मेरी आंखों का कलर ब्राउन हो जाए, है ना। वो सोचता है मेरी हाइट ज्यादा लंबी रहे, वो सोचता है कि मैं ज्यादा मैच्योर रहूं, वो सोचता है मेरी हाइट ज्यादा हो, या फिर वो सोचता है कि मैं गोरा हो जाऊं, है ना, उसके हेयर कलर गोल्डन टाइप के हो जाएं, सब ब्रिटिश जैसा बन जाए, <laughs> हाथ नहीं हथौड़ा सब अलग कलर का हो जाए, है ना। वो ऐसा सोचता है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हर इंसान की अपनी अपनी इच्छाएं होती हैं, लेकिन जो कैरेक्टर मम्मी पापा से ट्रांसफर होकर के आए हैं वही कैरेक्टर उसको मिलेंगे। उसके हाथ में तो कुछ है नहीं। बिल्कुल सही बात है कि नहीं सही बात है? उसके हाथ में कुछ है, तुम्हारे हाथ में कुछ है, जो तुमको मिला वो तुमको तुम्हारे पास हमेशा के लिए रहेगा ही रहेगा। लेकिन इस जो तुम्हारी इच्छाएं हैं कि यार मैं प्रशांत हूं और मेरे जैसा काश एक और प्रशांत होता, सेम टू सेम डिट्टो, एकदम मेरे जैसा पैदा हो, वो भी एकदम मेरे जैसा दिखना चाहिए, उसकी आवाज भी मेरे जैसी होनी चाहिए, उसके बॉडी का कलर भी मेरे जैसा होना चाहिए, मेरे जैसा एकदम दिखना चाहिए वो। ऐसा मेरी इच्छा हो सकती है ना, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि वेरिएशन नाम की चीज होती है। मम्मी और पापा दोनों की जीन मिक्स होंगे तो फिर वेरिएशंस तो ऑब्वियस सी बातें पैदा होने ही वाली है, क्योंकि हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं यार, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब दो genes different genes different location से आते हैं तो डेफिनेट सी बात है कि वेरिएशंस तो होने ही वाले हैं, हम अलग दिखेंगे, हम प्लांट थोड़ी है कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे। समझ रहे कि नहीं समझ रहा है? तो यार ये पक्की बात है कि हम वो सब नहीं पा सकते। तो दुनिया में क्या हुआ, अब चीजों को जरा समझना अच्छे से। बायोलॉजी, ध्यान देना अच्छे से, बायोलॉजी यानी कि जो इंसान है दुनिया में, जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, ह्यूमंस, जो भी एनिमल्स है।
जो भी प्लांट्स है, अब मैं यहां पे बायोलॉजी की डेफिनेशन नहीं बता रहा हूं, मैं सिंपल सी जो biotechnology उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो जो बायोलॉजी है और कुछ इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज जो भी हैं इस दुनिया के अंदर, जैसे कि for example for example rdna technology, ये सब क्या है अभी लिखना तो नहीं चाहिए मुझे, बट आगे मैं बताऊंगा वैसे भी। जैसे कि क्लोनिंग है, किसकी क्लोनिंग? जीन की क्लोनिंग है ना। ऐसी बहुत सी और भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी जैसे जेनेटिक इंजीनियरिंग लिख देता हूं यहां पे, ठीक है। ये सब क्या है ये आप अभी मत जानो, कुछ टेक्नोलॉजी के नाम मैंने लिखे हैं, बस इतना आप लोग को ध्यान रखना है कि ये कुछ इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज हैं, इनको अगर दोनों में मिक्स कर दिया जाए, मतलब ह्यूमंस, एनिमल्स, प्लांट्स और टेक्नोलॉजीज को मिक्स कर दोगे तो तुम अपनी इच्छाओं को पूरा कर सकते हो। क्यों? एक चीज सीखने मिली थी ना कि पेरेंट्स से चिल्ड्रन में क्या जाता है, क्या जाता है? जीन। जो हमारा जीन होता है ना, वो इंफॉर्मेशन लेके जाता है। अगर हम कुछ ऐसा कर दें कि उस जीन को निकाल के उसकी क्लोनिंग कर दें, अगर हम मतलब उसको डुप्लीकेट कर दें, क्लोनिंग मतलब समझता है ना, उसको हम डुप्लीकेट कर दें। जैसे कि चलो आपको एकदम पूरा रियल लाइफ लाइव प्रोसेस जैसा दिखाता हूं। देखो जैसे कि मान लो, इसको साइड में रख दो, इतना कहीं लिख लेना। मान लो जैसे कि एक पेरेंट्स हैं, ठीक है, और इनके जीन्स उनके चिल्ड्रन में जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है वही जाएंगे। अभी उन्होंने कुछ किया नहीं है, बस हमने इनके अंदर के जीन को निकाल लिया, पेरेंट्स के अंदर के जीन को निकाल लिया, ठीक है। अब जब हमने जीन निकाला तो हमने बहुत कुछ पढ़ाई कर रखी है, समझो हम ना जीन के एक एक सीक्वेंस को जानते हैं। अच्छा बच्चों, आपको इतना तो पता होगा ना कि हमारे बॉडी का कलर, हाइट, ये सब जीन के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं ना, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, यूरासिल, इनके सीक्वेंस की वजह से होता है। ये चीज तो आपको पता होगी शायद, नहीं पता है? चलो आज बता देता हूं। देखो जैसे कि मान लो अगर ये हमारा जीन है, तो इसके यहां पर क्या होता है, जैसे कि मान लो इसके अंदर न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस होता है, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन, ऐसा। तो जो यही तो सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन है, यही तो सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन होती है जीन में, जो पेरेंट्स से चिल्ड्रन में ट्रांसफर होती है, यही तो है हमारे बॉडी के कलर। अब जैसे देखो किसी इंसान का शरीर गोरा है तो हो सकता है कि उसके बॉडी के अंदर जो कलर होंगे, गुआनिन यहां पे होगा और एडेनिन यहां पे होगा, कुछ भी हो सकता है। ये तो मुझे भी नहीं पता, वो किसी को नहीं पता है, वो सिर्फ उसी को पता है जो जेनेटिक इंजीनियरिंग की पढ़ाई करता है, जो इस जीन के अंदर भी घुस के देखता है चीजों को कि अगर ऐसा सीक्वेंस होगा तो बॉडी का कलर ऐसा होगा, अगर ऐसा सीक्वेंस होगा तो इसकी हाइट इतनी होगी, अगर ऐसा सीक्वेंस होगा तो इसके बॉडी में जो हेयर कलर है वो ऐसे होंगे। नहीं समझा? जिसको ये सारे सीक्वेंस के बारे में पता होगा और उस सीक्वेंस से क्या होता है उसको ये मालूम होगा। सीक्वेंस मतलब आगे पीछे जो भी हमारे जीन के न्यूक्लियोटाइड हैं।
समझा ना? तो अगर हम कुछ चेंज ही ना करें तो पेरेंट्स से सीधा सीधा चिल्ड्रन में ये जीन चला जाएगा, अपना इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर देगा, यही एडेनिन ग्वानिन साइटोसिन के सीक्वेंस को ट्रांसफर कर देगा। लेकिन अगर हम अपना दिमाग लगाएं, अगर हमने इस जीन को पकड़ के इसको हम डुप्लीकेट कर दें, एक एक्स्ट्रा जीन इसका बना लें, same to same cut to cut copy, copy paste कर लिया जीन का, उसके लिए हम मशीन का इस्तेमाल करेंगे, डिवाइस का इस्तेमाल करेंगे, इस जीन को डुप्लीकेट कर लें और इस जीन के अंदर हम अपने हिसाब से सीक्वेंस को चेंज कर दें। जैसे कि मान लो अगर साइटोसिन यहां है और थाइमिन यहां है, पहले साइटोसिन फिर थाइमिन है अगर मान लो, तो आइस का कलर ब्राउन है लेकिन मुझे ब्लू चाहिए, तो मैं थाइमिन को यहां रख दूंगा, साइटोसिन को यहां रख दूंगा। और अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इसी जीन को आर्टिफिशियली जो फीमेल के पास ओवम होगा या फिर जो भी उसके अंदर जीन होंगे, जेनेटिक मटेरियल होगा स्पर्म और ओवम में, उनमें अपना आर्टिफिशियल हम लोग डुप्लीकेटेड जीन डाल देंगे, तो वो जो सामने वाला चिल्ड्रन आएगा वो एकदम गोरा निकलेगा। हालांकि वो बच्चा इन्हीं का कहलाएगा क्योंकि पूरा जीन तो इन्हीं का है, हमने तो सिर्फ बॉडी कलर वाला सीक्वेंस चेंज किया ना, हमने सिर्फ क्या किया, बॉडी के कलर वाला जीन हमने चेंज कर दिया, बाकी हमने कुछ चेंज किया? हमने कोई भी जेनेटिक मॉडिफिकेशन बाकी की की? हमने कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं किया। हमने सिर्फ क्या किया है, हमने सिर्फ इतना किया है कि उसके अंदर जो गोरा कलर है वो बदल जाए, बस वो गोरा पैदा होगा, भले उसके माँ बाप एकदम काले कुट्ट हैं, साउथ इंडिया से आते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, अफ्रीका के हैं, झिंगल लल्लू करते हैं, लेकिन वो गोरा पैदा होगा क्योंकि हमने खुद से जो जो नेचुरल जीन होता है उसको बदल के हमने खुद से उसको आगे पीछे करके अब वो गोरा पैदा होगा। समझ में आया मैं क्या कह रहा हूं? बस बच्चों इसी चीज को कहते हैं biotechnology. मतलब बायोलॉजी के अंदर हमने टेक्नोलॉजी लगा दी। लेकिन ये काम इतना आसान है क्या? नहीं है, क्योंकि इसके लिए हमें डिवाइस, जैसे डुप्लीकेट करने के लिए पीसीआर मशीन होती है, ऐसे ही फिर हम टेक्नोलॉजी जैसे कि ये DNA, rDNA, cloning, genetic engineering, ये तो वैसे सेम ही है सारी टेक्नोलॉजीज, इन सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। बताओ बच्चों समझ में आया कि नहीं समझ में आया आपको? यही तो पढ़ना है इस चैप्टर में। बस अभी सिर्फ मैंने इंट्रोडक्शन दिया है चैप्टर का कि आखिर तुम इस चैप्टर में करना क्या चाहते हो। बोलो एक बार और रिपीट करूं, एक बार और रिपीट करूं? बट अच्छा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बट ये कब करते हैं? ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और एम्ब्रायो लाइफ में। चलो मेडिकोज जी अब एक बात करते हैं, जरा आप ध्यान देना थोड़ा सा। आ, कोई एक इंसान है यहां पर जिन्होंने एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि ये कब करेंगे, जब आ, जब फर्टिलाइजेशन होगा तब करेंगे, या जब एम्ब्रायो फॉर्म होगा तब करेंगे, या फिर जब आ, कुछ चीजें मतलब मतलब होने लगेंगी तब करेंगे।
ध्यान देना अच्छे से, हम कब करेंगे। सिंपल सी बात है, इस चीज को बच्चों हम इन विट्रो करते हैं, मतलब कि outside the living body. For example in the test tube. Suppose समझो मेडिकोज, फॉर एग्जांपल के लिए मुझे एक और प्रशांत चाहिए, मैं सेम हूं और मुझे एक और प्रशांत चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा <laughs> अब मैं मेरा एग्जांपल क्यों ले रहा हूं, समझो कोई एक और इंसान है और वो चाहिए, मान लो जैसे राहुल है और प्रिया है, राहुल को खुद के जैसा एक और राहुल चाहिए। तो ध्यान से बच्चों हंसो मत प्लीज, सुनो, ये ये चैप्टर बहुत अलग है, आसान बहुत है। एक बार जो मैं कह रहा हूं वो सुन लोगे ना, सच्ची कह रहा हूं, लाइफ टाइम के लिए ये चैप्टर समझने लगेगा। अभी की मस्ती बहुत प्रॉब्लम देगी, कसम से कह रहा हूं, बुरा मत मानना फिर। अभी की मस्ती बहुत बड़ी प्रॉब्लम दे देगी नेक्स्ट लेक्चर में। अभी समझ लोगे पूरा चैप्टर आसान। अभी सम, अभी प्रॉब्लम किया ना, फिर फिर बाद में मत बोलना भैया फटाफट भगा रहे हो चैप्टर को, यूं कैसे खत्म होते जा रहा है, क्योंकि ये जो बता रहा हूं ये हर जगह यूज होने वाला है इस चैप्टर में, हर जगह। ध्यान देना मैं जो बता रहा हूं, ध्यान से चुपचाप सुनो जो कह रहा हूं। तो मान लो राहुल है और प्रिया है, राहुल को चाहिए कि मेरे जैसा एक और राहुल आ जाए। तो अब डॉक्टर सोचेगा कि मैं कब इसके अंदर करूं, एम्ब्रायो के टाइम पे करूं, या फर्टिलाइजेशन जब होता है तभी जाइगोट बनता है तब करूं, या कुछ करने से पहले करूं, कब करूं चेंजेस। ये सारी चीजें इन विट्रो होती हैं, मतलब कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के बाहर, जैसे टेस्ट ट्यूब में। अब कैसे होगा ध्यान देना। मान लो मुझे, मैं जेनेटिक इंजीनियर हूं, जेनेटिक इंजीनियर हूं, मुझे पूरे जीन का सब कुछ याद है, मैं सब जानता हूं जीके की आ, हर एक सीक्वेंस के बाद क्या-क्या चेंजेस होते हैं। मैं जानता हूं कि अगर एडेनिन और साइटोसिन के, मतलब एडेनिन साइटोसिन गुआनिन थाइमिन है, तो अगर एडेनिन पहले है और बाद में गुआनिन किसी जीन में है, तो मैं जानता हूं कि उसके बॉडी का क्या होगा, मतलब उसके बॉडी का मे बी कलर क्या होगा, या फिर हेयर कलर क्या होगा, हाइट क्या होगी, उसके अंदर ये लाइन कैसी होंगी, उसका फिंगरप्रिंट तक कैसा होगा, मैं सब जानता हूं। तो मैं क्या करूंगा, मैं राहुल के स्पर्म को निकालूंगा और जो प्रिया है उसके ओवम को निकालूंगा, और दोनों के अंदर सिंगल जीन होते हैं, आपको पता है ना, हैप्लॉइड डीएनए प्रेजेंट, मतलब हैप्लॉइड जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है। कुछ आंसर देते जाओ चैट बॉक्स में, जब मैं बोलता हूं पता है कि नहीं, हाँ या ना बोलते जाया करो, तब समझेगा जिंदा भी हो कि चले गए। <laughs> ठीक है, ध्यान से सुनो मेरी बातों को, सुनना बहुत जरूरी है, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। तो जरा क्लियर करते चलो। तो मैं क्या करूंगा, मैं राहुल के स्पर्म का जो जीन है, मुझे राहुल का स्पर्म भी नहीं चाहिए, मुझे बस उसके स्पर्म के अंदर जो पाया जाने वाला हैप्लॉइड जेनेटिक मटेरियल है ना, मैं उसको निकालूंगा।
और जो प्रिया है उसके भी ओवम के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है उसको निकालूंगा और मैं उन दोनों की स्टडी करूंगा। मैं क्या करूंगा, इनका बहुत सारा कॉपी बनाऊंगा। एक पीसीआर मशीन का इस्तेमाल होता है, वो मशीन का यूज करूंगा और उस मशीन से मैं इनके दोनों के हैप्लॉइड जेनेटिक मटेरियल का बहुत ज्यादा कॉपी करूंगा, कॉपी कॉपी कॉपी, हजारों कॉपियां बना लूंगा, क्योंकि डीएनए एक कॉपी टाइप का ही होता है, तो कॉपियां बना लूंगा मैं। पीसीआर मतलब पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, यार बताऊंगा ना अभी, जल्दी जानना है क्या कि फुल फॉर्म क्या है, काय के लिए इतना घाई कर रहे हो, जिंदा है तुम्हारा प्रशांत भाई, सब बता के जाएगा, सब्र करो ना मेरी जान, अभी इंट्रोडक्शन चालू है, समझा ना अभी। तो उन दोनों के मैं कॉपी को उठाऊंगा। अब मान लो कि मुझे क्या चेंज चाहिए, मैं तो पढ़ लिया ना कि अगर मान लो इसका जीन राहुल का और प्रिया का जीन मिलेगा तो कैसा जीन पैदा होगा, गोरा काला हाइटेड बुटका बटला बटली, कैसा होगा, मैं सब समझ गया ना। आईज का कलर काला गोरा नीला पीला, समझ रहे कि नहीं समझ रहे मैं क्या बता रहा हूं, समझा कि नहीं समझा मैं क्या बता रहा हूं। तो गैमेट्स में मॉडिफिकेशन नहीं होगा, जरा सुनते जाओ पहले क्या होगा, आप सुन ही नहीं रहे हो। चलो मैं आपको पूरा ये प्रोसेस ही समझा देता हूं कि कैसे होने वाला है। देखो मैं क्या करूंगा, मान लो ये राहुल है और ये प्रिया है, ये प्रोसेस होता कैसे पहले ये सीख लो, फिर तो अपने आप सब समझ जाएगा। तो देखो नेचुरली कैसे होगा कि राहुल का जो स्पर्म है और जो इसका ओवम है वो दोनों मिलेंगे और सीधा जाइगोट बन जाएगा और जैसा भी बेबी आना होगा वो आ जाएगा, ये नेचुरल है। लेकिन अब हम बड़े लोग हैं, अब हम बड़े लोग कैसा करेंगे, मान लो ये राहुल है और ये प्रिया है, तो इसके अंदर का जो स्पर्म रहेगा, अभी ये स्पर्म चाहे कुछ करे भी ना, ये कोई टेंशन की बात नहीं है, राहुल जिंदा है ना, स्पर्म तो रहेगा ना उसके अंदर, और प्रिया तो कभी भी जिंदा, उसके अंदर ओवम तो रहेगा ना। तो जो स्पर्म है और ओवम है, इन दोनों के अंदर के जेनेटिक मटेरियल को मैं बाहर निकालूंगा और इनकी मैं बहुत सारी कॉपी करूंगा। क्या करूंगा, इनकी बहुत सारी कॉपी करूंगा। कॉपी करके जो भी मुझे चेंज करना होगा मैं कर लूंगा, मुझे पता चल ही जाएगा कि ये गोरा पैदा होगा, लाल पैदा होगा, कैसा होगा, सब समझ गया। अब मुझे जो भी चेंजेस करना है मैं उसके जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर दूंगा उसके अंदर। जेनेटिक इंजीनियरिंग एक टेक्नोलॉजी है, वो बताऊंगा अभी कैसे होती है, वो कैसे होती है बताऊंगा। तो उसका इस्तेमाल करके, वो टेक्नोलॉजी भी आपको समझाई जाएगी इसी चैप्टर के अंदर। तो उसका इस्तेमाल करके मैं इसके अंदर जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर दिया, मतलब उसके जीन को मैं चेंज कर दूंगा, मैं सीक्वेंस को बदल दूंगा। एडेनिन पहले है तो गुआनिन को पहले कर दूंगा, जो मुझे चाहिए मैं वो कर दूंगा, क्योंकि मैं जेनेटिक इंजीनियर हूं, मैं सब जानता हूं कि कौन से सीक्वेंस से क्या होता है। समझा कि नहीं समझा मैं क्या बोल रहा हूं? सब बच्चों को समझा कि नहीं समझा? दिमाग यहीं पे है कि कहीं और घूम रहा है? ठीक है, इतना हो गई बातें। अब मैं क्या करूंगा, अब वापस से मुझे उसके स्पर्म और ओवम में डालना है ना मेरे जीन को। बच्चों देखो मैं क्या कह रहा हूं, सुन रहे हो? राहुल का जो स्पर्म था उसका जीन तो मैंने निकाल लिया था, उसकी मैं कॉपी कर ली, जो उसके अंदर चेंज करना था वो चेंज भी कर दिया बच्चों।
लेकिन अब वापस स्पर्म में डालना है कि नहीं डालने का है तुमको? वापस डालना पड़ेगा ना उसमें, तभी तो स्पर्म और ओवम सारी चीजें वापस से मिक्सअप होंगी और फिर जाके आगे बेबी बनेगी। भले तुम टेस्ट ट्यूब से ही करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इन विट्रो ही करो, लेकिन स्पर्म ओवम को तो मिलाना जरूरी है, तभी तो बेबी बनेगी, वरना बेबी नहीं बनेगी। तो मुझे वापस डालना पड़ेगा। तो मैंने जेनेटिक मॉडिफिकेशन तो कर दिया, लेकिन अब मुझे यहां पे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और मैं क्या करूंगा, एक किसी एजेंट का इस्तेमाल करूंगा जिसे हम कहते हैं वेक्टर। जैसे कि प्लाज्मिड वेक्टर है, या कोई एस्चेरिचिया कोलाई है, या कोई और लिविंग ऑर्गेनिज्म, कुछ तो हमें यूज करना पड़ेगा। वो क्या है आगे समझेगा, अभी बस सब्र करो सब लोग। उस वेक्टर का इस्तेमाल करूंगा और उसके थ्रू वापस से उसी सेल में मैं डाल दूंगा अपने मॉडिफाइड जीन को। अब ये दोनों बढ़िया आराम से मिलेंगे, फर्टिलाइजेशन होगा और जो बेबी आएगी वो हमारी इच्छा के अनुसार होगी, ये हमारे हिसाब से पैदा होगी, क्योंकि हमने तो पहले ही चेंज मार दिया ना उसके अंदर। समझ गया क्या बच्चों? सब बच्चों क्लियर है ये बात? जल्दी बताओ, हर एक इंसान को सारी सारी चीजें क्लियर है? बोलो, कोई टेंशन किसी को यहां तक? बस यही है biotechnology, क्योंकि हमने बायोलॉजी में यानी कि इंसानों में, एनिमल में, लिविंग ऑर्गेनिज्म में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। लिविंग ऑर्गेनिज्म में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। दिस इज biotechnology, दुनिया की सबसे बड़ी उभरती टेक्नोलॉजी। बच्चों अभी biotechnology की सिर्फ शुरुआत हुई है, अभी biotechnology का दुनिया में टेन परसेंट भी यूज नहीं है। यू विल नॉट बिलीव बच्चों कि तुमको सच में कह रहा हूं मैं कि तुम बिलीव नहीं कर सकते हो, तुम इस चीज को बिलीव नहीं कर सकते हो कि मैं जैसा प्रशांत दिख रहा हूं, मैं चाहूं तो मैं मेरे पीछे एक पूंछ तक उगा सकता हूं with the help of this biotechnology. इसकी तुम ट्रेमेंडस ताकत के बारे में जानते ही नहीं हो। मैं चाहूं तो मेरी जनरेशन में आधे जो हाथी है ना उनके भी कैरेक्टर डाल सकता हूं। मैं चाहूं तो आधी शेर के कैरेक्टर अपने जनरेशन में डाल सकता हूं। यू विल नॉट बिलीव कितनी पावर है इसके अंदर, क्योंकि दुनिया के हर एक एनिमल में जीन है और उसके जीन का यूज करके हम इंसान ना अपने आप को मॉडिफाई कर सकते हैं। आप क्यों नहीं समझते हो इस चीज को? ये आसान मत समझो, आप इस चीज को कोशिश सम-, हंसो मत यार, हंसने की बात नहीं है, कितनी बड़ी चीज है ये। इससे तुम कुछ भी बदल सकते हो यार, तुम कुछ भी बदल सकते हो, तुम पूरी जनरेशन बदल सकते हो। बॉडी का कलर, हाइट तो ये छोटी चीज है। तुमको ये बात नहीं पता है बच्चों, ओसामा बिन लादेन के बारे में कुछ नहीं मालूम है? पाकिस्तान का सबसे बड़ा टेररिस्ट ओसामा बिन लादेन, जिसने अमेरिका के दो बड़े व्हाइट हाउस में, मतलब व्हाइट हाउस और दो बड़ी बिल्डिंग थी, वहां पर बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया था। और अमेरिका 25 साल तक ओसामा बिन लादेन को ढूंढ रहा था। अमेरिका की आर्मी ने अपने सामने ओसामा बिन लादेन को गोली मारी थी, स्टिल ओसामा बिन लादेन जिंदा था।
क्यों जानते हो? क्योंकि जिसको गोली मारी वो तो मर गया था, लेकिन ओसामा बिन लादेन जो था वो खुद के क्लोन बना लिया था। मतलब कि उसने सात से आठ ओसामा बिन लादेन बना लिया था। उसको ये आज से दस, अरे रियल चीज है यार ये जो मैं बता रहा हूं, ये रियल चीज है, रियल बीस साल पहले की बात है, बीस पच्चीस साल पहले की बात है। उसने क्लोनिंग कर ली थी, पाकिस्तान की कुछ लेडीज का यूज किया और उनकी हेल्प से उसने खुद के डुप्लीकेट बना लिए थे with the help of this biotechnology. Gene को डुप्लीकेट कर दिया था। You will not believe, just go to Google and search it. इसीलिए इंडिया में क्लोनिंग बैन है। इंडिया में तुम क्लोनिंग नहीं कर सकते हो, तुम अपने जैसे किसी भी इंसान को नहीं बना सकते। क्लोनिंग करोगे तुम मर जाओगे, तुम्हें पुलिस पकड़ लेगी। क्लोनिंग बैन है इंडिया में। समझा कि नहीं समझा मैं क्या कह रहा हूं? तो यही बात तुम्हें मैं समझा रहा हूं, लेकिन you people सिर्फ हंस रहे हो, तुम्हें लग रहा है मजाक चल रहा है। यही तो मैं कहता हूं कि ये अनबिलीवेबल है, लेकिन ये सच्ची बात है यार। बहुत बड़ी दुनिया है biotechnology की। अभी सिर्फ हम टेन परसेंट यूज कर रहे हैं इस टेक्नोलॉजी को, अभी तो बहुत कुछ यूज ही नहीं हुआ है। जिस दिन इसका उभरता दुनिया आएगा ना, हम कहते हैं ना भगवान ने दुनिया को बनाया है, हम इंसानों को भगवान ने बनाया है, हम अपने हिसाब से खुद को बनाएंगे, हम खुद भगवान बन जाएंगे कुछ दिन में। <laughs> वो मूवी में सुना ना, आपो नीच भगवान है, वो सही हो जाएगा, हम जैसा चाहेंगे वैसा पैदा होंगे। मुझे तो लगता है कुछ दिन बाद ऐसा भी होगा कि दो सींग उगानी, दो सींग भी उगा लोगे, बजरंग बली बन जाओगे, कुछ भी हो सकता है। अब जो मस्ती यहां पे करेगा ना, उसको कौआ बना दूंगा, ज्यादा नाटक किया तो। <laughs> हंसा हंसा, अगर थोड़ा भी हंसा तो तुमको कौआ बना दूंगा। <laughs> ध्यान रखना, कौआ बना दूंगा, पेड़ में बैठ के काव काव करोगे। <laughs> मजाक कर रहा हूं यार, कौआ नहीं बन सकते हो, ठीक है, इंसान ही रहोगे, <laughs> कौआ कैसे बन जाओगे। हाँ हाँ, समवन इज आस्किंग इसके डिसएडवांटेजेस। बहुत सारे, हर हर चीज के डिसएडवांटेजेस होते हैं। इसके डिसएडवांटेजेस यही हैं कि अगर मान लो तुम्हारा जीन की जो तुमने टेक्नोलॉजी लगाई है उसके सीक्वेंस में कुछ भी गड़बड़ी हो गई, तो फिर दुनिया की ऐसी खतरनाक डिसऑर्डर भी हो सकती है ना कि जो अब तक हुई ना हो। जेनेटिक डिसऑर्डर नहीं हो सकता क्या? अरे भैया, जीन के अगर तुमने सीक्वेंस में बदलाव कर दिया, एडेनिन की जगह में थाइमिन रख दिया, थाइमिन की जगह में एडेनिन रख दिया, तुमको चाहिए था कुछ ऐसा होगा लेकिन वैसा हुआ ही नहीं, तो जेनेटिक डिसऑर्डर हो जाएगी। <laughs> क्या पता उसको तीसरी आंख आ जाए, अब कुछ भी हो सकता है यार। मतलब ऐसा अभी तक तो कभी हुआ नहीं है, पॉसिबल भी नहीं है अभी भी, अभी पॉसिबल भी नहीं, क्योंकि इतनी स्टडी किसी ने नहीं की है। अरे तुमको पता है डीएनए कितना बड़ा होता है? जीके जस्ट अंडरस्टैंड कि डीएनए जो होता है वो बहुत बड़ा है। एक सिंगल इंसान के शरीर से अगर तुम डीएनए निकालोगी ना, तो पूरे डीएनए से तुम पूरे अर्थ को तीन बार लपेट सकते हो, इतना बड़ा डीएनए होता है। तो दुनिया में अभी कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ है कि इतने बड़े डीएनए के पूरे सीक्वेंस को याद रखे और उस सीक्वेंस का मतलब क्या है उसको पता हो।
तो इसीलिए बच्चों ये पॉसिबल नहीं है। समझा कि नहीं समझा मैं क्या कह रहा हूं, समझ में आया? इसीलिए इतना बड़ा कोई इंसान अब तक पैदा ही नहीं हुआ है कि जो पूरे डीएनए के पूरे सीक्वेंस को याद रखे और उस हिसाब से वो चेंज कर सके। उसको चेंज करने में उसको चेंज ही करने में सालों लग जाएंगे, तब तक दूसरा जन्म हो जाएगा इंसान का। नहीं समझा? ये बात आप ध्यान रखना। लेकिन याद रखो, इंसानों के लिए कोई भी चीज इंपॉसिबल नहीं है। अगर कोई ऐसी मशीन या सॉफ्टवेयर सिस्टम बना दिया तो वो दो मिनट के अंदर पूरे सीक्वेंस की स्टडी कर सकता है। ये बात ध्यान रखना अच्छे से। तो इतने बड़े डीएनए के सीक्वेंस को पढ़ना भी बहुत बड़ी बात होती है, उसको पढ़ के उसको चेंज करना कितनी बड़ी बात है। इसीलिए बच्चों अब तक सिर्फ हम ना क्या कर सकते हैं, डुप्ली अब तक सिर्फ हम क्लोनिंग कर पाए हैं। बच्चों तुमको दिमाग में घुस रहा मैं क्या कह रहा हूं, अब तक सिर्फ हम क्लोनिंग ही कर पाए हैं इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। मतलब जैसे कि मान लो मैं प्रशांत हूं, तो मेरे इस अंदर के जो स्पर्म है उसके जीन को तुम निकाल लो और जीन को पीसीआर मशीन तुरंत डुप्लीकेट कर देती है, तो मेरे जैसा एक और डुप्लीकेट जीन पैदा हो जाएगा, उसी जीन को फिर से मेरे स्पर्म में डाल दो, नहीं समझा? या फिर किसी और के स्पर्म ओवम के साथ जाके मिला दो और उसके ओवम के जीन को भी अलग कर लेना तुम, तो उसके अंदर बस जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर दो बस, तो जो सामने वाला आएगा वो एक और प्रशांत पैदा हो जाएगा। <laughs> तो ये डुप्लीकेट करना तो बहुत आसान चीज है ना, लेकिन उसके अंदर कलर बदल देना इंसान का, गोरा से काला कर देना, काला से गोरा कर देना, ब्लू आईज पैदा कर देना, ये सब बहुत बड़ी चीज है। ये सब कर पाना मुश्किल है। क्यों? क्योंकि इतने लंबे डीएनए को कौन पढ़ेगा? इतने लंबे डीएनए का जो पूरा सीक्वेंस है किसको याद है? किसी इंसान को याद नहीं हो सकता, क्योंकि डीएनए इतना बड़ा है। अब समझा मैं क्या कह रहा हूं? क्लोनिंग तो बहुत आसान है। क्लोनिंग तो क्या है कि जीन निकालो, पीसीआर मशीन में डालो, वो एक सेकंड में डुप्लीकेट कर देती है। डुप्लीकेट कर दिया, वही जीन को दूसरे में डालो, बात खत्म, वही से हजार पैदा हो जाएंगे। नहीं समझा मैं क्या कह रहा हूं? एक मान लो मेल है और एक फीमेल है, मेल का भी स्पर्म निकाल लो, फीमेल का भी ओवम निकाल लो, और उसी ओवम का और स्पर्म के दोनों जीन को डुप्लीकेट करते जाओ और उतने सारे बच्चे पैदा होते जाएंगे और सब के सब सेम दिखेंगे। इवन उसके शरीर में एक लाइन रहेगी ना, वो लाइन भी सेम मिलेगी। यार सच्ची कह रहा हूं मैं, उसके कान का स्ट्रक्चर तक सेम आएगा, उसके लिप्स के अंदर जो लाइन होती है ना छोटी छोटी, वो लाइन भी सेम दिखेगी आपको। This is the power of biotechnology. चलो बच्चों बताओ कि जो मेन चीज मैंने आज बताई वो कहीं से आपको सीखने नहीं मिली होगी, तो क्या आज आपको ये चीज सीखने मिली जो मैंने आपको बता दिया? तो बच्चों ध्यान रखना, ये जो हम कहते हैं ना कि कोई काला लड़का है उसको गोरा कर देंगे, आ, उसकी ब्राउन आईज है तो ब्लू कर देंगे, काला है तो गोरा कर देंगे, नीला बना देंगे, हाइट बड़ी कर देंगे, ये सब इंपॉसिबल नहीं है, बट अभी मुमकिन नहीं है, ऐसा भी है। क्यों? क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज है। इसीलिए बच्चों सिर्फ अब तक हम क्लोनिंग ही कर पाते हैं। समझा ना? क्लोनिंग क्यों? क्योंकि क्लोनिंग में क्या है, जीन को सेम टू सेम कॉपी कर दो। लेकिन अगर बच्चों ऐसा चाहिए कि प्रशांत प्रशांत जैसा ही रहे, बस उसके हेयर के कलर गोल्डन हो जाएं, तो ये तो बहुत हार्ड टास्क हो गया। उसके लिए जो बंदा ये काम करेगा वो पीसीआर मशीन से डुप्लीकेट करने के बाद मेरे पूरे डीएनए को पढ़ेगा, फिर डीएनए के अंदर कहां पे मेरे हेयर का कलर का सीक्वेंस कहां लिखा हुआ है वो समझेगा, और तब जाके उसमें चेंज करेगा ना। अगर गलती से मेरे अंदर कुछ और चेंज कर दिया तब तो लफड़ा हो जाएगा। अब मान लो मान लो कि राहुल है और राहुल आ, चाहता है कि उसके आने वाले जनरेशन का जो कलर है हेयर का वो गोल्डन हो जाए, तो ये तो बड़ा टास्क हो गया ना। राहुल जैसा सेम तो हम पैदा कर सकते हैं क्योंकि जीन को कॉपी करो, बात खत्म। जो राहुल है और उसकी वाइफ दोनों का जीन कॉपी करो और जो उसका बच्चा आएगा वो एक होगा, एक बार और कॉपी कर लो, दो बार सेम टू सेम पैदा हो जाएंगे, एक और करो एक और आ जाएगा, जितने जीन चाहो। देखो लेकिन याद रखना जो स्पर्म ओवम रहेगा ना उसी का जीन बार बार डालना पड़ेगा, तभी तो एक जैसे पैदा होंगे। दूसरा स्पर्म दूसरा ओवम यूज करोगे तो फिर दूसरे जैसा पैदा होंगे। समझा ना क्या बोल रहा हूं मैं, क्योंकि वेरिएशन नाम की चीज होती है। तो अगर मान लो वो चाहता है कि उसके आने वाले बच्चे का जो जीन है, मतलब मतलब जो हेयर है वो गोल्डन रहे, तो भाई ये तो बड़ा टास्क हो गया। पहले तो कॉपी करो, फिर पूरे डीएनए की स्टडी करो, उस डीएनए में उस जेनेटिक मटेरियल में कहां पे हेयर का कलर का सीक्वेंस लिखा हुआ है उसको पढ़ो, फिर उसको चेंज करो, सही तरीके से चेंज करना जरूरी है। थोड़ी सी अगर गलती हो गई तो क्या भरोसा उसके बच्चे में जो चाहिए वही नहीं रहेगा। <laughs> ऊपर का सामान चेंज कर रहा था, नीचे का सामान गायब हो जाएगा। <laughs> कुछ अलग ही भलता हर्माफ्रोडाइट बन के निकलेगा। <laughs> नहीं समझ रहा है? तो ये बहुत बड़ा टास्क है, ये छोटा टास्क नहीं है। बट क्लोनिंग सिर्फ आसान है, इसीलिए आतंकवादी भी क्लोनिंग कर लिया था। समझा ना मैं क्या कह रहा हूं? तो बुरा नहीं मानना, मेरे पढ़ाने का जो तरीका है वो एकदम मस्त है, बट बट जो मैं बता रहा हूं वो सही है। तो सब बच्चों को क्लियर है ना मैं क्या कह रहा हूं? तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि <laughs> एकदम एकदम क्रिस्टल क्लियर चीजों को मैंने बताया प्रैक्टिकल तरीके से। इसे कहते हैं प्रैक्टिकल नॉलेज। मैंने प्रैक्टिकली चीजों को बताई है। तो इसलिए बच्चों अभी तक 2022 तक biotechnology का इस्तेमाल हम मैक्स टू मैक्स क्लोनिंग के लिए कर पाते हैं, क्योंकि क्लोनिंग बहुत आसान है। जीन निकालो, कॉपी करो, डालो, बात खत्म, सेम टू सेम पैदा हो जाएगा। लेकिन उसके अंदर कुछ पर्टिकुलर चीज को अगर चेंज करना है तो उसके लिए पहले पूरे डीएनए के सीक्वेंस की पढ़ाई करनी पड़ेगी और कौन से सीक्वेंस का मतलब क्या है जानना पड़ेगा, फिर उस सीक्वेंस में क्या चेंज करेंगे वो जानना पड़ेगा, वरना भैया लफड़ा हो जाएगा, ऊपर का नीचे चेंज कर दोगे। <laughs> क्या भरोसा जो नीचे है वो ऊपर आ गया तो <laughs> दुनिया देखने आएगी कैसा बच्चा पैदा हुआ है। <laughs> जो कपड़े नीचे पहनाना उसको ऊपर पहनाना पड़ रहा है। <laughs> तो ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी। <laughs> चलो ठीक है यार, तो आगे निकलते हैं। तो फाइनली इंट्रोडक्शन खत्म हुआ। सोचो बच्चों, इस चैप्टर को आपको लाइन पे लाने के लिए, आपको पाथ में, आपको रास्ते में लाने के लिए मुझे इतना टाइम लग गया। अब इसके बाद मुझे बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि इसके बाद तो बहुत आसान है, इसके बाद तो यूं खत्म होगी चीजें। तो बस इतना ध्यान रखना बच्चों कि हम ना किसी भी जीन के अंदर का, उसके अंदर किसी भी जीन के अंदर हम ना चेंजेस कर सकते हैं, बस इतना आप लोग ध्यान रखो, ठीक है। चलो तो बस यहां तक अभी हमने पढ़ा, बाकी सब मैंने डिलीट कर दिया। चलो अब आगे ध्यान देते हैं, इसके आगे और स्लाइड ला लूं फिर आगे बढ़ेंगे। चलो तो क्लियर है, बस इतना ध्यान रखना। छोटो सोचो कितनी छोटी सी चीज से हमने बहुत कुछ सीख लिया, बट इतना कुछ अभी पॉसिबल नहीं है क्योंकि उसके लिए बहुत बड़ी पढ़ाई करनी पड़ेगी, उतनी बड़ी बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, पूरे डीएनए की जानकारी होना जरूरी है, तब जाके प्रैक्टिकली वो पॉसिबल है। अभी तो बच्चों हम लोग सिर्फ ना दूध से दूध से दही बनाना जानते हैं, ये भी biotechnology ही है बच्चों। आपको पता है दूध से दही बनता है ना, ये भी biotechnology ही है। अगर ओसामा बिन लादेन को पकड़ के तुम बोलते ना उस जमाने में कि चल बता biotechnology क्या है, अगर ओसामा बिन लादेन आतंकवादी था जो, वो तुमको पकड़ के पूछे चल बेटा बता व्हाट इज biotechnology, तुम बोलोगे दूध से दही बनाते हैं, ये फर्मेंटेशन प्रोसेस के थ्रू होता है और ये biotechnology का कमाल है। तो वो तुम्हारे ऊपर बहुत हंसेगा, बोलेगा ये आजकल के बच्चे, हम साला अपना क्लोन बना लिए, अमेरिका को चकमा दे दिया, ये अभी दूध से दही बनाने में लगे। <laughs> मतलब समझ रहे हो, उसके सामने दूध से दही बनाना ये biotechnology का सबसे छोटा और फुद्दू सा तरीका है। <laughs> वो अपने जैसा दूसरा बना रहा है, तुम अभी दूध से दही बना रहे हो। <laughs> समझ रहे? तो ये बहुत बड़ी चीज है biotechnology. पढ़ने वाला और पढ़ाने वाला दोनों में मजे होने चाहिए, तब मजा आएगा पढ़ने में। तो चलो आप शुरुआत करें, शुरुआत करें। Are you ready? अब हम चैप्टर में जंप करेंगे। अब तक तो सिर्फ इंट्रोडक्शन दिया है, आपको रोड में लाया हूं। अभी आप कहीं भी किसी के खेत के अंदर घुसे हुए थे, पता नहीं अंदर खेतों के बीच में क्या कर रहे थे तुम दोनों। अभी तुमको रास्ते पे लेके आया हूं कि बच्चों इस रास्ते पे चलना है, खेत खलिहान में मत जाओ, वहां लफड़ा है, रास्ते पे चलो। तो अभी तक तो सिर्फ मैं आपको रास्ते में लेके आया था कि biotechnology क्या होती है। अब मैं चैप्टर के अंदर घुसने वाला हूं। कहां घुसूंगा? चैप्टर में। ठीक है, are you ready? Are you ready? How is the जोश? बोलोगे भैया वही तो सिर्फ हाई है और कुछ हाई नहीं है। <laughs> ठीक है, चलो स्टार्ट करें।
पूरा सब बच्चों क्लियर है? जिसको नहीं पता था उसको भी सब कुछ क्लियर? किसी को कोई डाउट? नो डाउट? प्रैक्टिकल तरीके से पढ़ेंगे। और एक बात बताऊं, जितना चाहिए होता है उतना ही पढ़ने का। इंफॉर्मेशन तो बहुत सारी है, लेकिन ऐसी इंफॉर्मेशन का क्या जिससे अपना फायदा नहीं होता। दुनिया में अपना फायदा देखने का। अब बोलोगे भैया आप गलत सिखा रहे हो, अपना फायदा नहीं देखने का, तो जब बैठ खेत में, इधर क्यों का, काय को आया है? अरे अपना फायदा देखना जरूरी है, लेकिन सही रास्ते से। ये सही शिक्षा है। जो कहता है ना कि अपना फायदा नहीं देखना चाहिए, वो तुमको गलत शिक्षा दे रहा है। सही शिक्षा क्या है? अपना फायदा देखो लेकिन सही तरीके से। समझ में आया? एवरीथिंग इज अ बिजनेस, ध्यान रखो। चाहे वो पढ़ाई गेन करने का हो, चाहे पैसे गेन करने का हो, चाहे इज्जत गेन करने का हो, चाहे कुछ और पाना हो, चाहे वो फीलिंग्स के बारे में हो, everything is all about business. बस तुम्हें अपना फायदा देखना है, बट सही तरीके से। इस बात को ध्यान रखना। तो अब तक जो मैंने पढ़ाया है उसको तुमने लिख लिया होगा, समझ लिया होगा, और उसे भूलना मत कभी कि तुम्हारे हाथ में कितनी बड़ी शक्ति है। बच्चों कहते हैं ना, भगवत गीता में भगवान ने एक बात कही थी कि इंसान खुद के मरने का रीजन खुद बनेगा। भगवान ने एक बात और कही थी कि इंसान जैसा अभी दिखता है भोला भाला प्यारा सा क्यूट सा, वो एकदम राक्षसों जैसा दिखेगा। और ये biotechnology की वजह से मुझे ऐसा ही लगता है, क्योंकि दुनिया में हर इंसान को ताकत की लालच है। आज के वक्त में कौन सा ऐसा मेल या फीमेल नहीं है जो चाहती है कि उसके पास बहुत ज़्यादा ताकत आ जाए। हर इंसान चाहता है कि वो ट्रक को उठा सके, वो बुलेट को ऐसे उठा के फेंक दे, ट्रेन को उठा सके। हर इंसान उसको ताकत की जरूरत है। और वो एट द एंड देख लेना बच्चों, वो biotechnology का इस्तेमाल गलत करेगा, वो खुद को बदलेगा, इंसान राक्षस बनेगा। और तभी राक्षसों को मारने के लिए भगवान पैदा होते हैं। मैं बिलीव करता हूं भगवान पे। तो ये बात ध्यान रखना, इंसान को सोचो, इंसान को हराने के लिए भगवान पैदा होंगे। मतलब देखो यार, वो कहते हैं ना कि दुश्मन भी ऐसा होना चाहिए जो लड़ने के काबिल हो। अब अभी अभी तो हम लोग एक ए के फोर्टी सेवन से एक गन ठोकेंगे मर जाएगा आदमी। भाई जिसको भगवान मारने के लिए आएंगे तो उस इंसान में कुछ तो ताकत होगी ना, तब ना भगवान उसको मारने आएंगे। नहीं समझ रहा मैं क्या कह रहा हूं? मतलब हम इंसानों के पास भी हजारों बड़ी ताकत होगी जिससे हम भगवान को टक्कर दे सकते हैं, तभी तो हम उनको, तभी तो वो हमको मारने आएंगे। अभी तो ऐसा है कि वो फूंक देंगे तो भी हम उड़ जाएंगे। समझा कि नहीं समझा मैं क्या कह रहा हूं तुम लोग को? अभी तो ऐसा है कि अभी तो वो आएंगे, फूंक देंगे तो भी हम उड़ जाएंगे। अभी तो हमको पूरे डीएनए का टेक्नोलॉजी याद नहीं है, तो अभी थोड़ी आएंगे, अभी समय लगेगा, अभी टाइम लगेगा, तब आएंगे, तब हमको ठोकेंगे वो। <laughs> क्योंकि हम जब हम जब लिमिट क्रॉस करेंगे तब हमको ठोकेंगे। नहीं समझ रहा है? तो ये बात ध्यान रखना। चलो अब पढ़ना शुरू करते हैं, अब टॉपिक पे घुसते हैं।
तो फाइनली अब हम चैप्टर की तरफ जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। तो कैन यू रिकॉल, चलो आ जाओ सब लोग, आ जाओ अपने टॉपिक पे। मेन चीज मैंने समझा दी, बहुत से लोग को लगता रहेगा बहुत कुछ सीख लिया अब निकलते हैं, लेकिन याद रखना इतना कि कहानी अभी शुरू हो रही है, पूरा पढ़ोगे तो बहुत कुछ ज्ञान मिलता है, आधा अधूरा ज्ञान हमेशा हानिकारक होता है। तो व्हाट इज biotechnology, biotechnology क्या है, बस अभी के लिए इतना याद रखो। biotechnology की डेफिनेशन में भी बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था आज से 50 साल पहले। biotechnology की डेफिनेशन क्या है ये जानने में भी बच्चों बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था। ये चैप्टर को मैं बहुत मजे से पढ़ाऊंगा आप लोग को, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। चलो पढ़ते हैं आगे। तो बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन आए और उन्होंने अलग अलग डेफिनेशन देने की कोशिश की, बट अभी के लिए मैं सिंपल तरीके से बताता हूं कि इसका सिर्फ एक ही फंडा है कि जो बायोलॉजिकल तरीका है, बायोलॉजिकल मतलब प्लांट, ह्यूमन बीइंग, एनिमल, इन सब में किसी प्यारी सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एक नई स्पेसीज को बनाना या फिर एक नया कुछ तो मॉडिफिकेशन करना। मॉडिफिकेशन मतलब समझता है ना, मतलब कि चेंजेस करना। बस यही है biotechnology का जीता जागता प्रैक्टिकल डेफिनेशन कि किसी भी एनिमल यानी बायोलॉजिकल जो चीज़ें होती है, एजेंट होते हैं, हम सब बच्चों बायोलॉजिकल एजेंट हैं, जैसे इंसान, एनिमल, फिर कोई और चिड़िया बिड़िया, ये सब प्लांट, सब बायोलॉजिकल एजेंट में किसी प्यारी सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके उसके अंदर मॉडिफिकेशन कर देना, मतलब उसके अंदर चेंजेस ला देना, बदलाव ला देना, यही biotechnology का प्रैक्टिकल डेफिनेशन है। समझा? समझ में आ रहा है ना? लिखवा दूंगा अभी, टेंशन मतलब जो एग्जाम में लिखना है वो करवा दूंगा, बट ये समझा ना बस। आगे बढ़ते हैं। How do genetically modified organism are produced. अब ये भी हम बताएं क्या, अभी तो बता दिया था, जीन निकालो किसी का, कॉपी करो, वापस से उसी के अंदर डालो, हो गया मॉडिफिकेशन। तभी तो बच्चों मैंने आपको सिखाया भी था ना दसवीं में, क्लास टेंथ में साइंस टू के अंदर चैप्टर नंबर एट में, science two class tenth chapter eight, तीसरा पेज राइट हैंड साइड में जाके अभी भी खोल के देख लेना, चैप्टर एट का तीसरा पेज, सिर्फ एक पेज पलटोगे तो biotechnology टॉपिक दिखेगा। चैप्टर एट खोलने के बाद एक पेज पलटो, biotechnology चैप्टर दिखेगा। वहां पे यही तो बताया गया था कि जब फार्मर्स लोग जो होते हैं तो वो सीड के थ्रू फसल को उगाते हैं, लेकिन फसल बहुत कम होती है, उसमें न्यूट्रिएंट्स बहुत कम होते हैं। वो फसल को अगर हम खाएंगे तो बिल्कुल भी न्यूट्रिशियस नहीं होता, प्रोटीन नहीं मिलेगा, तो हमारा ग्रोथ नहीं होगा। हमारा प्रोटीन की वजह से डेवलपमेंट होता है ना, तो प्रोटीन नहीं मिलेगा तो डेवलपमेंट नहीं होगा।
तो इसीलिए जेनेटिकल मॉडिफिकेशन करते हैं। उन्हीं क्रॉप को हम जीएम क्रॉप कहा करते थे, याद है बच्चों आपको? जीएम क्रॉप मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। तो हम उनके जीन में चेंजेस करके और ऐसे क्रॉप को पैदा करते थे जिससे कि हमको ज्यादा यील्डिंग होती थी और हमारा फायदा होता था, हमारे किसान भाइयों का फायदा होता था। वही तरीके से हम यहाँ पे ऑर्गेनिज्म का भी जेनेटिकली मॉडिफिकेशन करेंगे, ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मॉडिफिकेशन। आपने एक शीप, शीप पता है ना, भेड़, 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 डॉली भेड़ का नाम सुना है ना? डॉली, चैप्टर 8 में डॉली नाम की एक भेड़ का जिक्र हुआ था क्लास टेंथ में। डॉली जो भेड़ थी उसका हमने क्लोनिंग कर दी थी, सबसे पहली क्लोनिंग उसी डॉली भेड़ की हुई थी। यही तो था genetically modification, genetically modification in organism, यही तो था। समझा कि नहीं समझा? ध्यान देना। और प्लांट में तो जीएम क्रॉप तो बढ़िया एग्जांपल है। तो which are the benefits of biotechnology, ध्यान देना biotechnology के फायदे क्या हैं? तो बच्चों इससे हम दवाई बना सकते हैं, इससे हम किसी के भी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। अब जैसे कि तुम ही बताओ, किसी इंसान को अगर मान लो एड्स नाम की बीमारी हो गई तो उसके अंदर आरएनए के वजह से ही तो ये होता है। जो आरएनए होता है, जो किसी भी बैक्टीरिया का एक जेनेटिक मटेरियल है, किसी भी बैक्टीरिया में आरएनए नाम का ही जेनेटिक मटेरियल होता है। जैसे कि जो एड्स है वो बेसिकली जो अपना एचआईवी होता है ना, वायरस, ह्यूमो इम्यूनोडेफिशिएंसी जो वायरस होता है, तो उसको याद रखो, वो जो आरएनए है इसी के वजह से इंसान के अंदर एड्स नाम की बीमारी हो जाती है और पूरे अंदर के बॉडी के सेल में ये आरएनए कॉपी करता है खुद को। तो अगर अब आप बताओ जरा बच्चों कि मान लो इस आरएनए का सीक्वेंस एजीसीटी फिर एजीसीटी है, और अगर मान लो हम कुछ ऐसा करें कि हम एक ऐसा सीक्वेंस लेके आए जो इसके इस सीक्वेंस को उल्टा कर दे या कॉपी कर दे या कुछ अलग कर दे या इसके सीक्वेंस को तोड़ दे, तो हमको भी एक ऐसा आरएनए बनाना पड़ेगा ना, तो हमको भी एक ऐसा आरएनए बनाना पड़ेगा जो इसके अपोजिट हो, इसके सीक्वेंस को रिवर्स कर देता हो। मतलब कि एड्स का जो वायरस है वो कितना भी कोशिश करे हमारे शरीर के आरएनए को बदलने का, तभी तो हम बीमार हो जाते हैं, हम मर जाते हैं, हमारे अंदर के इम्यून सिस्टम को खा जाता है ये, तो हमारे अंदर के आरएनए को चेंज करता है ना ये। तो अगर हम कुछ ऐसा आरएनए बनाएं जो कि इसके आरएनए के सीक्वेंस को रिवर्स कर दे, मतलब रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कर दे, लेकिन ऐसा कोई आरएनए अब तक हम बना ही नहीं पा रहे हैं। हमने अभी कैंसर की जो दवाई ढूंढी है ना, वो कैंसर की दवाई में हमने यही तो किया है। हमने जो भी हमारा ट्रांसक्रिप्शन होता है, मतलब कि एक जो सीक्वेंस बनता है उस सीक्वेंस को उल्टा कर देते हैं। तो जैसे एक सेल से दूसरा सेल बनता है वही तो कैंसर है, तो एक सेल से दूसरा सेल जो बनता है उसको वहीं रिवर्स कर देंगे तो फिर उस सेल से दूसरा सेल नहीं बनेगा।
तो कैंसर होगा ही नहीं। समझ में आ रहा है ना? समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा सब बच्चों को? ये जो चीजें मैं बता रहा हूं, अरे हाँ बाबा उसमें यूरासिल थायमिन, अभी चलो ज्ञान मत बांटो, जो मैं टेक्निक बता रहा हूं उस टेक्निक पे ध्यान दो। अब थायमिन यूरासिल यहां पढ़ने की टाइम नहीं है, वो अपन टेंथ में पढ़ चुके हैं, सब बच्चों को पता है कि आरएनए में यूरासिल होता है, थायमिन नहीं होता है। अब लिख दिया तो क्या मेरा गला पकड़ के काट दोगे? जो टेक्निक सिखा रहा हूं उस पर ध्यान दो ना कि किसी भी बीमारी को कैसे ठीक करते हैं, रिवर्स कर दोगे उसके पूरे सीक्वेंस को, तो ये रिवर्स भी कैसे कर पाओगे? ये अभी तक इसीलिए तो बच्चों पॉसिबल नहीं हो रहा है क्योंकि इतने बड़े डीएनए को पहले पढ़ना पड़ेगा। समझ रहे हो प्रांजलि, वैष्णवी, मंदाकिनी, सुन रहे हो सब लोग? क्योंकि इतने बड़े डीएनए को जब पढ़ोगे तभी तो उसके खिलाफ उसको रिवर्स करने वाला डीएनए बना पाओगे या आरएनए बना पाओगे या कोई भी जेनेटिक मटेरियल बना पाओगे। पर इतना ज्यादा याद कौन रखेगा? किस इंसान के पास इतना दिमाग है? कौन इतना शक्तिशाली है? कोई नहीं है। And this is the reason कि कोई दवाई नहीं बना पा रहा है। तो साइंटिस्ट लोग लगे हुए हैं इसको बनाने में। जब एड्स की दवाई आएगी तो सबको न्यूज में पता चल जाएगा, लेकिन वो दवाई बनाने के पीछे कितना वाट लगी उस साइंटिस्ट की, उस डॉक्टर की, उसको ही मालूम है। इतने बड़े डीएनए के सीक्वेंस को याद किया है, उसकी मेहनत को तो सिर्फ साइंस का बच्चा ही महसूस कर सकता है। समझ रहा है? तो आपको समझा ना कि कितना ज्यादा बेनिफिट है हमारे biotechnology का। हम दवाइयां भी बना सकते हैं बच्चों, सोचो, हम दवाइयां भी बना सकते हैं, हम किसी की क्लोनिंग कर सकते हैं, हम जेनेटिक थेरेपीज कर सकते हैं, हम प्रोटीन बना सकते हैं, हम जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप बना सकते हैं, हाइब्रिड सीड, हाइब्रिड प्लांट, हम क्या नहीं कर सकते हैं। हम किसी के अंदर जान बस नहीं डाल सकते, बाकी सब कर सकते हैं। <laughs> समझा कि नहीं समझा? क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? समझा? हेलो बच्चों, दिमाग में घुस रही है बातें? कितना मस्त चैप्टर है ये, पढ़ने में मजा आएगा कि नहीं आएगा? कल तो और मजा आएगा, सब्र करो। तो बस आज तो हमने इंट्रोडक्शन देखा, कल हम क्या देखेंगे? देखो मैं आज वैसे लिख के लाया था, मुझे लगा कि तुमको मैं समझा पाऊंगा बहुत जल्दी, बट uh, मुझे समझा कि तुम लोग के डाउट बहुत लफड़े में। तो देखो अभी मैं biotechnology क्या है उसकी प्रॉपर डेफिनेशन नहीं दी, फिर उसके दोनों टाइप बताने वाला था वो भी नहीं बताया, प्रिंसिपल्स नहीं बता पाए, तो बहुत कुछ टॉपिक रह गया है, उसको अब हम कल ही कवर कर पाएंगे, ठीक है? क्योंकि आज लिखवाऊंगा मैं पूरा तो हो ही नहीं पाएगा, टाइम बहुत, एक डेढ़ घंटे का लेक्चर बन जाएगा, फिर बच्चे देखते ही नहीं है, ठीक है? तो इसीलिए अभी यहीं स्टॉप करते हैं। बाकी तुम सबको पता है कि कल और मजा आएगा, क्योंकि कल पूरा प्रैक्टिकल आज बता दिया, कल पूरा लिखवा के दूंगा अच्छे से, समझ रहे हो? तो मेन मोटो क्या है, मेन फोकस, वो हम कहते हैं ना कि एक गोल क्या है biotechnology का, जो मेन गोल है, व्हाट इज biotechnology, प्रैक्टिकली तुम बता सकते हो कि किसी भी बायोलॉजिकल एजेंट में उसके टेक्नोलॉजी उसमें लगा दो, कुछ तो उसमें चेंजेस कर सकते हो तुम, मतलब तुम उसके जीन को बदल सकते हो। You can modify gene of any given biological agent. Agent मतलब इंसान, एनिमल, प्लांट, कोई भी, उसके अंदर की तुम जीन को चेंज कर सकते हो, जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर सकते हो।
और जब तुम जीन बदल सकते हो तो तुम कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि DNA is a super molecule और तुम डीएनए में चेंज कर रहे हो। तुम भगवान हो, दूसरे ब्रह्मा तुम ही हो। <laughs> क्योंकि you are able to modify your gene. आने वाली जनरेशन जैसा चाहोगे वैसा बना सकते हो, लेकिन उतना दिमाग भी होना चाहिए। इसीलिए ब्रह्मा को ब्रह्मा कहते हैं, क्योंकि वो सब याद रख सकता है। डीएनए इतना लंबा होता है कि अर्थ को तीन बार लपेटोगे तो भी ज्यादा पड़ेगा पूरे बॉडी का डीएनए। तो इतने बड़े डीएनए को अगर चेंज करना है तो पहले डीएनए के सारे सीक्वेंस दिमाग में याद होने चाहिए। ऐसे याद होना चाहिए कि एजीसीटी, फिर एजीसीटी के बाद ये होता है, फिर टी के बाद ये होता है, फिर ये सीक्वेंस इससे लगता है, फिर एडेनिन थाइमिन का सीक्वेंस ऐसे होता है। ये पूरा इधर याद होना चाहिए। नहीं कैसी ये स्ट्रैंड, ये स्ट्रैंड, ये स्ट्रैंड के दोनों के बीच में इधर ऐसा होता है, ये एडेनिन ऐसा रहेगा, थाइमिन इसके बाद ऐसे आएगा, जब ऐसे आता है तो हेयर का कलर ऐसे होता है, जब ऐसे आता है तो हेयर का कलर ऐसे होता है। आपको ये पूरा याद होना चाहिए, तब आप कर पाओगे। लेकिन आपको याद कैसे रहेगा? इतने बुद्धि वालो, इतने बुद्धि वाली हो तुम, इतना दिमाग है तुमको। बच्चों ये तभी होगा, ध्यान देना अच्छे से। देखो अभी हमारे भारत देश के लोगों को ये मेरे पापा खुद ये एक्सेप्ट नहीं करते कि हमारे इसरो वाले चांद पे पहुंच गए। मैं मेरे पापा को समझाता हूँ, पापा आपको पता है हम चांद में पहुंच गए। तो मेरे पापा कहते हैं कि कुछ भी, चांद भगवान है, भगवान तक हम कैसे पहुंच जाएंगे, भगवान तक तो हम मरने के बाद पहुंचते हैं। मैं बोला पापा जी ऐसा नहीं है, हमारे इसरो के बहुत सारे साइंटिस्टों ने एक मिसाइल फेंकी है और वो पहुंच गए उधर, हम लोग रॉकेट के थ्रू। चांद में हम पानी भी नहीं ढूंढ लिए, पानी है उधर पी सकते। तो मेरी मम्मी बहुत होशियार है, मम्मी कहती है धरती भी तो मैया है ना, तो धरती मैया में तो हम खुद ही रहते हैं, तब तो वो तो भगवान ही है ना। तो पापा कहते हैं वो तो हम जानते हैं, लेकिन चांद भगवान है, वहां नहीं पहुंच सकते, भगवान के पास कैसे पहुंचेंगे। तो हमारे इंडिया में इसमें मेरे पापा की मेरे मम्मी की गलती नहीं है। भारत देश में जिनका भी लड़का या लड़की दुनिया में कुछ उखाड़ पाया है ना, उसके मम्मी पापा अनएजुकेटेड ही हैं ऑफिशियली। मेरे मम्मी पापा अनएजुकेटेड नहीं है, मेरे मम्मी पापा जैसा किसी ने पढ़ाई नहीं की है। बस फर्क इतना है कि किताबों का ज्ञान होना जरूरी नहीं है, उनके पास एक्सपीरियंस और नॉलेज का ज्ञान है। उन्हीं के दम पे आज मैं इधर हूं, जिससे कि मैं तुमको सिखा सकता हूं और पूरे के पूरे महाराष्ट्र के इतने सारे बच्चों को सिखा सकता हूं, उन्हीं के वजह से मुझे प्राउड फील होता है। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा इकोनॉमिकली और थोड़ा सा एजुकेशन के मामले पे प्रैक्टिकल चीजें, ये जो आज बहुत सारी टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, इनके दम की बात करूं तो अपना इंडिया में जो पेरेंट्स हैं अभी उन्हें बहुत कुछ नहीं पता है। तो उसी तरह हमें भी वो पालते हैं तो हमें भी नहीं पता होता, समझ रहा है? तो हमारा दिमाग अभी बहुत नैरो है, हम अपने दिमाग का इस्तेमाल बहुत कम कर पा रहे हैं। समझ रहे कि नहीं समझ रहे मैं क्या कह रहा हूं आप लोग को? धीरे धीरे जब हम पढ़े लिखे होंगे तो हमारे बच्चे भी पढ़े लिखे होंगे, फिर वो भी पढ़े लिखे होंगे, फिर वो भी पढ़े लिखे होंगे, फिर बहुत एजुकेटेड हम बन जाएंगे। अब तुम ही बताओ कि तुमको एडेनिन गुआनिन साइटोसिन के बारे में बच्चों बारहवीं ग्यारहवीं में पता चला कि नहीं चला? लेकिन फॉर एग्जाम्पल अगर मेरी जनरेशन है तो उस हो सकता है कि उसको मैं पांचवी छठवीं में ही बता दूं।
तो जब वो बारहवीं में पढ़ेगा तब तो वो अपने टीचर को भी सिखाना शुरू करेगा। तो ऐसा हो सकता है कि उसको आधे सीक्वेंस तो पहले से ही याद हो, अब फिर उसकी औकात के ऊपर है कि वो कितना तेज और हो सकता है पढ़ाई में, क्या पता वही कुछ डीएनए के आधे सीक्वेंस को पढ़ ले, पढ़ ले, उसको सब याद हो जाए। तो हो सकता है कि उसकी आने वाले जनरेशन को और ज्यादा याद हो। तो ऐसा करते करते वो सीक्वेंस को याद कर पाना बहुत आसान हो जाएगा। आज हमारे लिए बहुत हार्ड है, बट उसके लिए बहुत हार्ड हो जाएगा, आने वाली और जनरेशन को और ज्यादा हार्ड हो जाएगा, मतलब उसको और सिंपल लगेगा। तब बहुत आसान हो जाएगा ये, तब तक सॉफ्टवेयर सिस्टम डेवलप हो जाएंगे इस सीक्वेंस को याद करने के लिए। तब होगा रियल मॉडिफिकेशन, तब इंसान को बंदर बना सकते हो। <laughs> अब बच्चों एक बात बताऊं, आ, मैं थोड़ा सा माइथोलॉजी की बात करता हूं। अब आपको थोड़ा सा मैं अजीब चीजें बताने जा रहा हूं जो कि शायद साइंस से शायद कोई लेना देना ना हो, बट मैं कभी कभी रिलेट करता हूं कि जब हम जीन को मॉडिफाई करके किसी इंसान के पूरी बॉडी को हम किसी एनिमल की बॉडी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, अगर हमने पूरे जीन के आ, पूरे के पूरे डीएनए के मॉडल को पढ़ लिया, समझ लिया, उसके सीक्वेंस को पूरा का पूरा जान लिया, तो हम किसी इंसान को एनिमल भी बना सकते हैं। मुझे कभी कभी लगता है कि जब पुराने जमाने में भगवान लोग ओम अदरम अदरम स्वाहा भूम और जानवर बन जाते थे, ओम अदरम अदरम स्वाहा भूम किसी का भी रूप रख लेते थे, तो मुझे लगता था ना कि ये बहुत ही पावरफुल जेनेटिक मॉडिफिकेशन होता था, ये बहुत पावरफुल जेनेटिक मॉडिफिकेशन था। आपको नहीं लगता कि ये सही में ऐसा हुआ, होता होगा? मतलब आज अगर हम biotechnology के दम पे टाइम लेके कर रहे हैं, बहुत टाइम लग रहा है हमको क्योंकि हम मेहनत कर रहे हैं, कर्मों के दम पे कर रहे हैं, तो ऐसा हो सकता है ना कि पुराने जमाने में जो मंत्रों का इस्तेमाल होता था वो मंत्र इमीडिएट रिएक्शन देता था, वो खुद को भी चेंज कर लेता था, कुछ तो ऐसा होता होगा ना। तो ऐसा कुछ हुआ होगा, मैं ऐसा सोचता हूं कभी कभी, बट मैं देखा नहीं तो मैं इसका कोई प्रूफ नहीं दे सकता तुमको, मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है। बट कभी कभी रिलेट करता हूं, फिर कभी कभी लगता है मैं पागल हूं, लगता नहीं मैं सही भी तो हो सकता हूं, फिर लगता है यार मुझे कुछ पता ही नहीं है, जो है वही तो वही बताऊं बच्चों को, क्या जानवर से इंसान बना रहा हूं। <laughs> नहीं समझ रहा है। तो कभी कभी लगता है बट ठीक ठाक है। बट वो भगवान कहते हैं ना कि जितना हम सोच सकते हैं वो सब कुछ पॉसिबल है, जितना हम सोच सकते हैं वो सब पॉसिबल है। तो हो सकता है कि ये भी सही होगा, तो कुछ जो भी लग देखते हैं वो होगा, पता नहीं। तो आज के लेक्चर में मैंने आपको प्रैक्टिकल चीजें बहुत कुछ सिखाई है। आपको मैंने, वो कहते हैं ना, आप खेतों में कुछ तो कर रहे थे, आपको रास्ते पे लाया है। What is biotechnology, what is the goal of biotechnology, आखिर सच्चाई में biotechnology की औकात क्या है, आप वो सीखे हो बच्चों जो आप ना, आप अनबिलीवेबल था, आपको लगेगा कि ये तो हो ही नहीं सकता कभी। ये चैप्टर ऐसा था। देखो कोई हर टीचर आता है ना, ये चैप्टर को सीधा पढ़ाना शुरू कर देता है। सुन रहे हो सब लोग मैं क्या कह रहा हूं? हर टीचर आएगा सीधा पढ़ाना शुरू कर देगा।
टीचर को पहले ये समझना चाहिए कि आखिर ये चैप्टर में हम वो चीज पढ़ाने जाने वाले हैं जो बच्चों को कभी भरोसा ही नहीं होगा कि ऐसा हो सकता है। वो सीखेगा भी कैसे? पहले उसको भरोसा दिलाओ ना कि ऐसा होता है, ऐसा हमारे में साइंस ने डेवलप कर दिया है, ऐसा हम कर सकते हैं। अब बच्चों को यह पढ़ाओ कि कैसे कर सकते हैं। तो मैंने आपको पहले बता दिया ना कि ये सब हम कर सकते हैं। अब मैं कल से शुरू करूंगा कि ये सब कैसे करोगे, वो टेक्नोलॉजी क्या है, कैसे तुम किसी के जीन को निकालोगे, कॉपी कैसे करोगे, कैसे दूसरे में वापस डालोगे, कैसे चेंज करोगे, क्या क्या डिवाइस लगते हैं करने के लिए, कितना टाइम लगता है सब करने के लिए, ये सब कैसे होता है, ये सब सिखाऊंगा तुमको। इसका गलत इस्तेमाल कभी मत करना, लाइफ में बहुत काम आएगा ये। वैसे भी उसके लिए पैसा भी लगता है, पाँच दस लाख का तो मशीन आएगा, बड़े मैं कर लूँगा, मैं क्लोन बना लूँगा खुद का, समझा? <laughs> तो इंडिया में तो दिमाग रहेगा भी तो भी नहीं कर पाओगे क्योंकि मशीन बहुत महंगी आती है। चलो ठीक है, so bye bye, take care. मैंने आज बहुत ही अच्छे से आपको सिखाने की कोशिश की, मुझे पता है कि आप सबको बहुत अच्छे से समझा होगा। एक रिक्वेस्ट है कि अपने सारे दोस्तों में इस लेक्चर को जरूर शेयर करना और इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करना मत भूलना, Prashant underscore T nine मेरी आईडी है। और कमेंट नहीं करते हो तुम लोग यार, आज के लेक्चर में जो भी सीखा है ना, तो कैसा लगा वो सीख के, इसके बारे में थोड़ा कमेंट में बता देना। अच्छा लगा हो तो अच्छा कहना, बुरा लगा हो बुरा कहना। लाइक करना वीडियो को और अपने सारे दोस्तों में शेयर करना। Thank you so much for watching this video. और कुछ नया तुम्हारे लिए आ रहा है बहुत जल्दी, उसके लिए मेहनत भी जारी है, सो थोड़ा सा वेट करते रहो, मजा आएगा दुनिया में आगे बढ़ने में। दुनिया हमारे लिए बहुत ओपन है, आने वाली टेक्नोलॉजीज़ को हम बहुत फील करने वाले हैं। अच्छा है कि मैं 2022 में जिंदा हूँ और मैं 3000 तक जिंदा रहूँगा। <laughs> मुझे पता है कि अभी मैं 80 साल और जीऊँगा, तो मतलब अभी 2000 है, फिर मतलब अभी 2000 कैसा, इक्कीसवीं सदी तक मैं जाऊंगा, समझ रहा है? मतलब अभी 2022 कहता हूं, फिर 2101 कहूंगा, तो मैं 21 तक जाऊंगा। वो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है क्योंकि मेरे होठों में तिल है। <laughs> मजाक कर रहा हूं यार, चलो ठीक है, समझने वाले समझ गए रहेंगे, जिनको नहीं समझा वो वापस देख लेना, समझ जाएगा। चलो ठीक है, so so bye bye, take care, love you a lot. <laughs> नहीं समझा ना आधे लोग को, बहुत ही बहुत ही प्यारे बच्चे हो तुम लोग, है ना, बहुत ही भोले भाले हो, कुछ नहीं समझते हो, कुछ नहीं समझते हो। <laughs> अरे मैंने ये बोला कि अभी बीसवीं सदी है, अभी इक्कीसवीं सदी आएगी, तो अभी मैं 2000 में हूँ, है ना, 2001, 2002, 2022, फिर 21 में आऊँगा ना, तो वहां तक तो मैं जरूर पहुंचूंगा। क्यों? <laughs> क्योंकि क्योंकि मेरे लिप्स में तिल है। <laughs> अभी भी नहीं समझा, बुड़बक को एक नंबर के, biotechnology क्या खाक समझोगे। चलो bye bye, take care, love you a lot, always take care. Comment करना, लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलना। Bye bye. <laughs> चलो ओके, बाय बाय। <laughs>